Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बाल्यावस्था एवं विकास, Childhood and Growing Up, सभी यूनिवर्सिटीज़ का कॉमन टॉपिक है। आज इसके हम लोग पहले तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस कर रहे थे, लेकिन आज इस क्लास के माध्यम से आपको Long Question तैयार करवाया जाएगा। तो अगर आप इस क्लास में लास्ट तक बने रहते हैं तो डेफिनेटली बहुत कुछ सीख करके जाएंगे और लगभग आपको आधा पेपर यहीं से मिल जाएगा, क्योंकि इस क्लास में हम लोग बाल्यावस्था का अर्थ, परिभाषाएं, विशेषताएं और बाल विकास का महत्व, ये सारी चीजें बहुत ही आसान भाषा में और अभिवृद्धि विकास में अंतर मैंने उस दिन पढ़ाया ही है, आज फिर इस क्लास में डिस्कस कर लेंगे। और इस प्रकार से क्लास आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से देख रहे हो वो मैटर नहीं करता, मैटर ये करता है कि आप इस क्लास को कितना डीपली अटेंड करते हो। ठीक है, तो बाल्यावस्था का अर्थ, परिभाषा, विशेषताएं, महत्व, ये सारी चीजें आपको एक जगह नहीं मिलेंगी। तो क्लास में लास्ट तक बने रहिए और डेफिनेटली बहुत कुछ सीख करके आप जाने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, आपको मैं बता दूं, ये जो पीडीएफ है वो आपको यहां से मिलेगी। ये Telegram channel link है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ठीक है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, पीडीएफ आपको वहां से मिल जाएगी। आ, और उसके बाद ये इंस्टाग्राम है, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ये मेरा दूसरा चैनल है, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार आप चेकआउट करें, आप आप चाहें तो हमें यहाँ फॉलो कर सकते हैं। चलिए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं। बाल विकास की अवधारणा पूरा मतलब डिटेल में जानेंगे, शुरुआत से लेकर आखिर तक। अगर आप इतना पढ़ लेते हैं आज तो बाल्यावस्था और विकास में आपको आधा पेपर इसी क्लास से क्लियर हो जाएगा डेफिनेटली। चलिए शुरू करते हैं। बाल अभिवृद्धि एवं विकास, चाइल्ड ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। उस दिन मैंने क्लास दी थी जिसमें मैंने अपने नोट्स भी आप लोगों को दिए थे, अगर उसने उसको भी आपने देखा होगा तो आज ये क्लास बहुत आसानी से आप समझ पाएंगे। देखिए, सबसे पहले तो कॉन्सेप्ट समझना बहुत जरूरी हो जाता है। देखिए, अवधारणा जिसको कहते हैं, बाल अभिवृद्धि एवं विकास का प्रत्यय, यानी कि concept of child growth and development. आखिर ये है क्या, पूरा डिटेल में आपको लेकर के चलूंगा आज। अक्सर विकास को अभिवृद्धि के पर्याय के रूप में जाना जाता है। लोग ऐसा मान लेते हैं कि यार विकास माने भी बढ़ना होता है और वृद्धि माने भी बढ़ना होता है, यानी कि विकास और वृद्धि को एक ही अर्थ में लिया जाता है और वो अर्थ क्या होता है, बढ़ना, यानी कि ग्रोथ। दोनों में चीजों में ग्रोथ होती है, लेकिन उसके बावजूद भी there is a difference between growth and development, लेकिन उसके बाद भी इन दोनों में अंतर है। लेकिन मनोविज्ञान इन दोनों शब्दों में क्या करता है, विभेद करता है, अंतर करता है, डिफरेंस करता है। अभिवृद्धि का अर्थ यानी कि ग्रोथ का अर्थ सीमित रूप में शरीर एवं उसके अवयवों में वृद्धि से है। अगर आप डीपली समझेंगे तो यहीं पे पूरा समझ जाएंगे। देखिए, अभिवृद्धि का मतलब होता है कि शरीर में वृद्धि, ठीक है, आपके हाथ पैर बढ़ना, आपका शरीर बढ़ना, शरीर बढ़ना, आपके बाल बढ़ना, नाखून बढ़ना, हाथ पैर बढ़ना। एक साल पहले किसी को देखो उसकी आ, क्या उसकी लंबाई थी, क्या चौड़ाई थी, एक साल बाद पता लगे वो बहुत मोटा हो गया है, लंबा हो गया है, काफी उसका शरीर डेवलप कर गया। और अभिवृद्धि विकास का ही एक चरण है, ठीक है। अभिवृद्धि में आकार तथा परिणाम दोनों में परिवर्तन होता है तथा इसका मापन संभव है। जो वृद्धि है उसको हम माप सकते हैं। अभिवृद्धि में क्या होता है कि शरीर में बढ़ोतरी है ना, इसका मापन संभव है, हम इसको माप सकते हैं कि भाई आपका वेट पहले कितना था, 40 किलो था, अभी आप कितने हो गए हैं, 42 के हो गए, 45 के हो गए। इसको हम माप सकते हैं, तोल सकते हैं, है ना, इस प्रकार से। परंतु विकास शरीर तथा मन में होने वाले सभी प्रकार के परिवर्तन है, लेकिन जो विकास है वो आपके शरीर और आपके मन के अंदर आपके, आपने कितना सीखा है ना, आज आप क्या हैं, एक साल बाद आप कितने समझदार हो जाएंगे, एक साल पहले आप इतने समझदार नहीं थे जितने आज हैं, ये क्या है, ये डेवलपमेंट है। ये आपका जन्म से कब्र तक जाएगा, है ना, जब तक आप मरेंगे नहीं तब तक आपके अंदर डेवलपमेंट होता रहेगा, लेकिन वृद्धि एक समय के बाद रुक जाएगी, है ना, जिनका मापन अर्थात नापतोल करना कठिन है, यानी कि विकास को हम माप नहीं सकते। हम ये नहीं कह सकते कि एक साल पहले तुम कितने समझदार थे और आज कितने समझदार हो गए, तुम्हें कितनी अकल आ गई है, ये नहीं माप सकते। ये माप सकते हैं कि एक साल पहले तुम्हारा वेट था 40 किलो, आज तुम 45 के हो गए हो, आज तुम 55 के हो गए हो, ये तो माप सकते हैं। लंबाई तो उसकी माप सकते हैं, ये सब चीजें हम माप सकते हैं। विकास एक अनवरत चलने वाली प्रक्रिया है, यानी कि सतत चलने वाली प्रक्रिया है जो गर्भाधारण से लेकर के जीवन पर्यंत चलती रहती है। यानी कि विकास एक ऐसी प्रक्रिया है जो आपकी कहाँ से चलती है, जब आप माँ के गर्भ में होते हैं वहीं से शुरू हो जाती है और जीवन पर्यंत चलती रहती है। मानव के जीवन काल में आए विभिन्न प्रकार के परिवर्तनों को सामान्य भाषा में विकास कहा जाता है। हमारे जो है अलग अलग प्रकार के जो भी चेंजेस आते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, विकास कहते हैं। विकास की प्रक्रिया में शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, भावनात्मक आदि पहलू शामिल हैं। विकास में आपका शारीरिक जो विकास हो रहा है वो भी शामिल है, आपका मेंटल डेवलपमेंट हो रहा है वो भी शामिल है। समाज में आपको, समाज के बारे में आप, आप, आपने कितनी चीज़ें सीख ली, समाज में कैसे उठना बैठना खाना पीना है, समाज के साथ लोगों के साथ कैसे समायोजन करना है, ये सब चीज़ें क्या है, डेवलपमेंट में आ जाएंगी। ये वृद्धि में तो नहीं आएंगी, ये डेवलपमेंट में आ जाएंगी, है ना। हमें पहले इतना ज्ञान नहीं होता है कि समाज में कैसे लोगों से बातचीत करते हैं, कैसे लोगों के साथ उठना बैठना चाहिए, कैसे लोगों को अवॉइड करना चाहिए। ये क्या है, जब हमको अकल आ जाती है, यानी कि विकास मतलब अकल, है ना। जब हमको इतनी अकल आ जाती है तो हम लोग उस प्रकार से देख लेते हैं कि कौन व्यक्ति अच्छा है, किसके पास बैठना चाहिए, किससे किसको अवॉइड करना चाहिए। भावनात्मक आदि पहलू इसमें शामिल होते हैं। मनुष्य के जीवन में प्रगति की राह में होने वाले क्रमिक परिवर्तनों को विकास की संज्ञा दी गई है। कुछ विद्वानों का मत है कि विकास परिपक्वता के पश्चात रुक जाता है, लेकिन ये मत सत्य नहीं है। लोग कहते हैं कि जब आपके अंदर परिपक्वता आ जाती है कुछ विद्वान, तो विकास रुक जाता है, ऐसा नहीं है, क्योंकि विकास का क्रम आजीवन चलता रहता है। परिपक्वता की अवस्था के बाद उसकी गति धीमी अवश्य हो। ऐसा है कि जैसे एक उम्र के बाद आपका विकास धीमे तो हो सकता है लेकिन स्टॉप नहीं होगा भाई, क्योंकि इसमें सीखने की बात हो रही है और सीखे तो, तो हम जीवन पर्यंत रहते हैं, है ना। मान लीजिए जो चीजें मैं पहले मुझे नहीं आती थी वो अब आती हैं, और जो आज से चार साल बाद में जितना समझदार हो जाऊंगा उतनी आज नहीं आती हैं। ये क्या है? ये विकास है, डेवलपमेंट हमारे अंदर होता रहता है। चलिए अब इसका कुछ और अर्थ और परिभाषा जान लेते हैं। तो इस प्रकार से आपको क्लास समझ में आ रही होगी और आप बहुत बेहतरीन सीख पाएंगे। देखिए, वृद्धि का अर्थ है फैलना या बढ़ना, सीधी सी बात है, एक वर्ड में आप समझ गए, है ना। वृद्धि का मतलब क्या है? किसी चीज का फैलना। कई बार आप लोग फैल जाते हैं, फैल का मतलब है कि पहले सीधी भाषा में आपकी कमर थी अट्ठाईस, अब पता लगे कमर नहीं, अब पूरा हो गया है पैंतीस, है ना। पहले अट्ठाईस थी, पैंतीस हो गई है। ये क्या है? ये आप फैल गए हैं या बढ़ गए हैं, ठीक है। चलो, वृद्धि शब्द अंग्रेजी भाषा के ग्रोथ शब्द का हिंदी रूपांतरण है, ठीक है, जिसका अर्थ परिपक्वता की ओर बढ़ना है। वृद्धि से अभिप्राय है कि आपकी लंबाई बढ़ रही है, आपका वेट बढ़ रहा है, आपके शरीर का आकार बढ़ रहा है एवं मानव शरीर के विभिन्न भागों में मात्रात्मक परिवर्तन से है। इस प्रकार गर्भधारण से लेकर के शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था के रास्ते होते हुए प्रौढ़ावस्था तक पहुंचने के दौरान व्यक्ति के विभिन्न अंगों के आकार, लंबाई एवं भार में होने वाले परिवर्तन को वृद्धि कहा जाता है। यानी कि वृद्धि आपका क्या हो जाएगा? आपकी लंबाई बढ़ेगी, आपका वेट बढ़ेगा, आपके शरीर का साइज बढ़ेगा, है ना। और इस प्रकार से गर्भधारण से लेकर के शैशवावस्था, फिर बाल्यावस्था आती है, फिर किशोरावस्था, इस प्रकार से प्रौढ़ावस्था तक पहुंचने के ड्यूरिंग व्यक्ति के विभिन्न अंगों के उनके जो आकार, लंबाई, भार में जो वृद्धि होती है, परिवर्तन जो होते हैं, वही वृद्धि होती है। फ्रैंक कहते हैं कि अभिवृद्धि से तात्पर्य कोशिकाओं में होने वाली वृद्धि से होता है, जैसे लंबाई और भार में वृद्धि हो गई। जबकि विकास से तात्पर्य प्राणी में होने वाले संपूर्ण परिवर्तन, यानी कि अगर विकास की बात करेंगे तो सर्वांगीण आ जाएगा उसमें शब्द। सर्वांगीण का मतलब होता है आपका मानसिक, शारीरिक, सामाजिक, आर्थिक, हर तरीके का विकास। मैं मेरी डिथ कहते हैं कि कुछ लेखक अभिवृद्धि का प्रयोग केवल आकार की वृद्धि के अर्थ में करते हैं और कुछ विकास का भेदीकरण और विशिष्टीकरण के अर्थ में करते हैं। जो परिभाषाएं आपको दो तीन अच्छी लगे उन्हीं को आप याद कर लेना। जे जी ए हेटफील्ड कहते हैं कि अभिवृद्धि आकार का बढ़ना है और विकास रूप एवं आकार दोनों में परिवर्तन का होना है। सिंपल सी परिभाषा है, आप इसको याद कर सकते हैं। अब देखिए बाल विकास का अर्थ एवं, सॉरी ये आपका डबल हो गया, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। गेसेल के अनुसार देखिए गेसेल के अनुसार विकास केवल एक प्रत्यय यानी कि एक विचार ही नहीं है, इसे देखा, जांचा और किसी सीमा तक विभिन्न दिशाओं, शरीर अंग विश्लेषण, शरीर ज्ञान तथा व्यवहारात्मक में मापा जा सकता है। इन सब में व्यवहार ही सबसे अधिक विकासात्मक स्तर और विकासात्मक शक्तियों को व्यक्त करने का एक क्या है, माध्यम है। लाबार्बा के अनुसार विकास का अर्थ परिपक्वता से संबंधित परिवर्तनों से है जो मानव के जीवन में समय के साथ घटित होते रहते हैं। सोरेनसन कहते हैं विकास का अर्थ परिपक्वता और कार्यपरक सुधार की व्यवस्था से है, जिसका संबंध गुणात्मक एवं परिमाणात्मक परिवर्तनों से होता है। ये कुछ परिभाषाएं थी, इनको आप क्या करेंगे, बेहतरीन तरीके से याद कर लेंगे। अब हम बाल विकास की कुछ विशेषताओं को समझते हैं। देखिए थोड़ा जूम आउट कर लेते हैं ताकि क्लियर दिखे आपको। बाल विकास की विशेषताएं क्या, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट आपका विशेषताएं हैं। यहां से आपके कई क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे। विकास क्या है, सतत और क्रमिक चलने वाली प्रक्रिया है। बाल विकास एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जो व्यक्ति के जन्म से मृत्यु तक अनवरत यानी कि सतत कंटिन्यू चलती रहती है। विकास एक क्रमिक प्रक्रिया भी है क्योंकि इसमें प्रत्येक अवस्था स्वयं की पूर्व अवस्था से किसी न किसी माध्यम से जुड़ी रहती है, क्रम से चलती है। आनुवंशिकता एवं वातावरण द्वारा प्रभाव भी पड़ता है। भाई हमारे अंदर डेवलपमेंट उसी प्रकार का होगा जिस प्रकार के वातावरण में हम रह रहे हैं। जैसे हमारे पेरेंट्स हैं, है ना, वो आनुवंशिकता की बात करें तो जैसे हमारे पेरेंट्स, हमारे दादा दादी रह चुके हैं, पूर्वज, है ना, उसी प्रकार से कुछ ना कुछ थोड़े बहुत क्वालिटीज हमारे अंदर आ जाएंगी। बाल विकास आनुवंशिकता एवं वातावरण से प्रभावित होता है क्योंकि बालक जिस वातावरण में जन्म लेता है उसी के अनुरूप उसका विकास होता है। साथ ही साथ माता पिता तथा पूर्वजों के आनुवंशिक लक्षणों का प्रभाव भी बालक के किसी विकास को किसी न किसी रूप में परिलक्षित होता है। भाई पूर्वज हमारे, मैंने अभी कहा ना, हमारे दादा दादी या परदादा, उनके कुछ ना कुछ लक्षण हमारे अंदर धीरे धीरे आ जाते हैं, ठीक है, उनका भी प्रभाव पड़ता है। विकास का निश्चित स्वरूप देखिए, बालक के विकास का स्वरूप निश्चित होता है। यद्यपि यह देखने में कभी-कभी अव्यवस्थित लगता है, परंतु वह निश्चित क्रम में उभरता है। गेसेल ने विकास के इस निश्चित स्वरूप को प्रकृति का नियम बताया है कि ये प्रकृति का नियम है। नेक्स्ट वन इज नवीन स्वरूप को धारण करना। बाल विकास की प्रक्रिया के बीच जहां पुरानी रूपरेखा खत्म हो जाती है, वहीं नवीन रूपरेखा प्रारंभ हो जाती है। अर्थात बाल विकास के अंतर्गत बालक का शारीरिक स्वरूप नवीन रूप में बढ़ने लगता है, यानी कि बालक का जब डेवलपमेंट होता है तो उसका एक नया स्वरूप उसको मिलने लगता है। उदाहरण के तौर पर समझ लेते हैं, जैसे पुराने दांतों के स्थान पर नए दांत निकल आते हैं, है ना, दूध के दांत गिर जाते हैं, फिर नए दांत, मजबूत दांत आ जाते हैं। यौन परिवर्तन और फिर आवाज में भी तो परिवर्तन हो जाता है कि बच्चों जैसी आवाज तो हमारी हमेशा रहती नहीं है। हैविंगहर्स्ट कहते हैं कि जब शरीर परिपक्व हो जाता है और व्यक्ति किसी भी कार्य को करने के लिए तैयार रहता है, समाज को उसकी आवश्यकता होती है। ऐसे समय में विकास प्रक्रिया में व्यक्ति नवीन ज्ञान और कौशल को जब वो घर से निकल कर, परिवार से निकल कर समाज में जाता है तो नई नई चीजों को अडॉप्ट करता है, सीखता है, समाज से सीखता है, विद्यालय से सीखता है, है ना। गुणात्मक और मात्रात्मक मापन संभव। देखिए, मानव विकास मात्रात्मक एवं गुणात्मक दोनों प्रकार का होता है, जिसका क्या है, मापन किया जा सकता है। मात्रात्मक अभिवृद्धि यानी कि विकास का मापन गणितीय विधियों से किया जाता है। किसे, कैसे किया जाता है? गणितीय विधियों से। परंतु गुणात्मक विकास का गणितीय विधियों के बजाय मनोवैज्ञानिक विधियों द्वारा मापा जाता है। प्राकृतिक एवं सामाजिक प्रक्रिया, बाल विकास की प्रक्रिया सतत प्रक्रिया होने के साथ साथ प्राकृतिक एवं सामाजिक भी है, प्राकृतिक भी है और सामाजिक भी। इसके अंतर्गत बालक प्राकृतिक एवं सामाजिक वातावरण के अनुसार बढ़ता रहता है। नेक्स्ट वन is विकास की विशिष्टता। बालक के विकास में विशिष्टता भी पाई जाती है, क्योंकि बाल विकास की प्रत्येक अवस्था में कुछ संकलों का विकास होता रहता है। जैसे कि फील्डमैन आपके कहते हैं, मानव जीवन अनेक अवस्थाओं से गुजरता है। मानव जीवन गर्भीय से किसी भी अवस्था में कम नहीं है। प्रत्येक अवस्था में प्रभावशाली विशेषताएं हमारे अंदर आती रहती हैं, उभरती रहती हैं, उनमें विशिष्टताएं होती हैं। इसमें एकता और विशिष्ट भी पाया जाता है। विकास की विभिन्न दरें हैं। देखिए, विकास की विभिन्न अवस्थाओं में विकास की दरें अलग-अलग होती हैं। बालक के जन्म के समय यह दर अपने उच्चतम स्तर, यानी कि विकास के बालक में बचपन में क्या है, जन्म के समय उसके अंदर विकास बहुत तीव्र गति से हो रहा होता है। लेकिन क्या प्रौढ़ावस्था में भी वही उम्र, वही तीव्रता बनी रहती है? नहीं, प्रौढ़ावस्था में आकर के जो विकास है वो धीमा पड़ जाता है। पूर्व की स्थिति में परिवर्तन, बालक के विकास के साथ ही साथ बालक की शारीरिक रूपरेखा में भी कई परिवर्तन होते रहते हैं। यह परिवर्तन बालक में जांघ, दांत एवं छाती आदि में थाइमस तथा पीनियल ग्रंथियों के कारण होता है। चिंतन, रेंगना, गतिशीलता, घुटनों के बल चलना, स्वाद, घ्राण शक्ति आदि में परिवर्तन भी आता जाता है।
धीरे धीरे। और नेक्स्ट वन is परिवर्तनशील आकार एवं वृद्धि। देखिए, शारीरिक अभिवृद्धि के समय बालक के आकार एवं भार में परिवर्तन दृष्टिगत होता है, दिखाई पड़ता है कि हाँ बालक का शरीर बढ़ रहा है, आकार बढ़ रहा है। जैसे जैसे बालक बढ़ता है उसके शरीर के भार में, कद में, व्यास में असामान्य वृद्धि होती जाती है। आंतरिक अवयवों में हृदय, फेफड़े, उदर एवं आंतों की अभिवृद्धि होती है। इस प्रकार हम देखते हैं विकास की प्रक्रिया कुछ विशेष विशेषताओं को लेकर के आगे बढ़ती है। साथ ही साथ विकास क्या है, एक व्यापक संप्रदाय भी है। इसमें व्यक्ति के जीवन काल में आए सभी चेंजेस को सम्मिलित किया जाता है, उनको इंक्लूड किया जाता है। आप देखिए, हम इस चैप्टर को पढ़ चुके हैं, मैंने उसी दिन इस क्लास को पढ़ाया था, आज थोड़ा जल्दी में पढ़ लेते हैं। देखिए, अभिवृद्धि एवं विकास में अंतर को समझ लेते हैं। इसकी प्रॉपर तरीके से आधे घंटे क्लास मैंने दी हुई है, अगर उसको आपने नहीं देखा तो उसको समझ लेना, दोबारा कभी आपको ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। सबसे पहले तो अर्थ क्या है, देखिए, अभिवृद्धि का अर्थ होता है शरीर एवं उसके अवयवों में वृद्धि से होता है, कि शरीर में बढ़ोतरी से, ठीक है। और विकास का मतलब होता है कि शरीर का सर्वांगीण विकास, वृद्धि के साथ साथ व्यक्ति में मेंटल भी डेवलपमेंट हो रहे हों, उसका मन में, उसके दिमाग में, उसका सामाजिक आर्थिक हर तरीके, सामाजिक है ना, ये सारे परिवर्तन उसके अंदर हो रहे हों। परिवर्तन जैसे अभिवृद्धि में क्या है, संरचनात्मक, मात्रात्मक, परिमाणात्मक परिवर्तन होते हैं। विकास में प्रकार्यात्मक एवं गुणात्मक परिवर्तनों का बोध हो रहा होता है। परिपक्वता से संबंधित देखिए, मैच्योरिटी, अभिवृद्धि की प्रक्रिया आजीवन नहीं चलती है। भाई ऐसा तो है नहीं कि आप हमेशा बढ़ते रहते हैं, एक समय के बाद आपके शरीर में जो वृद्धि है, जो बढ़ोतरी है, वो रुक जाती है। बालक के द्वारा परिपक्वता ग्रहण करने के साथ ही समाप्त हो जाती है, है ना। विकास क्या है, एक सतत प्रक्रिया है, यह समाप्त न होकर के आजीवन चलती रहती है। प्रोसेस में क्या है कि अभिवृद्धि के निश्चित समय तक चलने वाली प्रक्रिया है, एक निश्चित समय है इसका, और ये आजीवन चलती है। अभिवृद्धि का अर्थ सीमित होता है क्योंकि ये सिर्फ शरीर के आकार के बढ़ने से, इसका अवधारणा व्यापक है, बड़ी है, क्योंकि इसमें आपका शरीर का भी विकास हो रहा था, आपका मानसिक विकास भी हो रहा था, आपका सामाजिक विकास भी हो रहा था, हर तरीके से, इसलिए यहाँ पे सर्वांगीण की बात आ जाती है। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है बाल विकास में होने वाले परिवर्तनों के प्रकार। देखिए किस किस प्रकार के परिवर्तन हो रहे होते हैं। Okay, types of changes in child development.
बालक के विकास में निरंतर होने वाले परिवर्तन इस प्रकार हैं। शरीर और मन दोनों से संबंधित होते हैं। नंबर एक तो आकार में परिवर्तन होता है भाई, चेंज इन साइज। ये परिवर्तन शारीरिक और मानसिक दोनों प्रकार के विकास में दिखाई देता है। आकार में परिवर्तन है ना। शारीरिक विकास से तात्पर्य भार, ऊंचाई, मोटाई आदि में निरंतर होने वाले परिवर्तन है। और बालक के आंतरिक भागों में भी तो परिवर्तन हो रहा होता है, जैसे हृदय बढ़ना, फेफड़ा, आंतें, इनमें भी तो वृद्धि हो रही होती है। ये सभी अंग शरीर की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए क्या है, बहुत आवश्यक हैं। आयु बढ़ने के साथ साथ बालक का शब्द भंडार एवं स्मरण शक्ति में भी वृद्धि हो जाती है। जितना वो बालक, जब वो बालक था जितना वो तब कंप्लीट नहीं कर सकता था उतना वो अब कंप्लीट करता है। उसका जो वोकेबलरी थी वो भी मजबूत हो गई है, शब्द भंडार उसके पास ढेर सारा हो गया है। ये सब चीजों में वृद्धि हो रही होती है। अनुपात में भी परिवर्तन आ जाता है। देखिए चेंज इन प्रोपोर्शन, बालक का शारीरिक विकास सभी अंगों में एक समान रूप से नहीं होता है, यानी कि जो शारीरिक विकास होता है सभी अंगों में एक रूप से नहीं होता है। नवजात शिशु के अन्य अंगों की अपेक्षा उसका सिर काफी बड़ा होता है। जो नवजात शिशु होता है, बाकी उसके हाथ कितने छोटे होते हैं, पैर कितने छोटे होते हैं, है ना, उंगलियां कितनी छोटी छोटी होती हैं, लेकिन उसका सिर काफी बड़ा होता है। परंतु जैसे जैसे शिशु का शारीरिक विकास होता है, अर्थात शिशु बढ़ता है, वैसे वैसे उसका सिर शरीर के अनुपात में तुलनात्मक रूप से कम बढ़ता है। ऐसा नहीं कि शरीर बढ़, सिर बढ़ता ही चला जाएगा, शरीर कम बढ़ेगा, फिर वो तुलनात्मक रूप से, कंपैरिजन रूप से बढ़ता रहता है। इस प्रकार बालक के मानसिक विकास में भी अंतर दिखाई देता है। बाल्यावस्था की शुरुआत में बालकों की रुचि आत्मकेंद्रित होती है। आत्मकेंद्रित का मतलब है कि बालक जो है बाहरी लोगों से या फालतू लोगों से बातचीत करना पसंद नहीं करते हैं, वो अपने आप में मस्त मगन रहते हैं। जैसे जैसे आयु बढ़ती है उसके साथ साथ उनकी रुचि का क्षेत्र भी बढ़ता जाता है। पुरानी आकृतियों का लोप हो जाता है, डिसअपियरेंसेस ऑफ ओल्ड इमेजेस। बालक में धीरे धीरे उसके बचपन की आकृतियों का लोप होना प्रारंभ हो जाता है, है ना। बचपन में बालों और दांतों का लोप भी स्पष्टतम रूप में दिखाई देता है। भाई जो बाल आपके बचपन के समय आए थे वो सब गायब हो जाते हैं, दांत वो गायब हो जाते हैं। इसी प्रकार बालक द्वारा बचपन में बोली जाने वाली भाषा जैसे बलबलाना, है ना, तू तहाँ दया था, इस प्रकार से, है ना, मैं अभी थाना नहीं थाऊंदा, इस प्रकार से जो बलबलाना होता है वो भी क्या है, गायब हो जाता है। बचपन में बालक चलने की शुरुआत रेंग कर या घिसट कर करता है। क्या वो जब जब उसकी उम्र बढ़ जाती है तब भी वो यही करता है? नहीं करता है। फिर क्या है, और सीधा खड़ा होकर के चलने लगता है। इन सब चीजों का क्या है, लोप हो जाता है, ये सब चीजें गायब हो जाती हैं और नई नई चीजें क्या है उसमें आ जाती हैं, इंक्लूड हो जाती हैं, इंस्टॉल हो जाती हैं। विकास की अवस्था में पुरानी आकृतियों में परिवर्तन के साथ ही नई आकृतियों का बनना प्रारंभ हो जाता है। यह परिवर्तन बालक की शारीरिक और मानसिक दोनों अवस्थाओं में क्रमशः दिखाई देता है और यह परिवर्तन सीखने की प्रक्रिया यानी कि जो लर्निंग प्रोसेस है उसको मैच्योर करने के परिणामस्वरूप होता है। आयु बढ़ने के साथ ही लैंगिक चेतना का भी विकास होता है। किशोरावस्था में बालकों एवं बालिकाओं में अनेकों शारीरिक परिवर्तन होने लगते हैं। अब हम बाल विकास का महत्व समझ लेते हैं, ठीक है। देखिए नंबर एक तो बालक की विकासात्मक क्रियाओं का ज्ञान पर्याप्त होता है। प्रत्येक बालक अपनी विकास प्रक्रिया में, अपने डेवलपमेंट प्रोसेस में एक निश्चित आयु में एक गुण प्रदर्शित करता है। ये गुण उससे पूर्व या बाद की विकास अवस्थाओं में क्या है, परिलक्षित नहीं होता है, और यदि होता भी है तो सामान्य रूप में होता है, विशिष्ट रूप में नहीं होता। इन्हीं परिलक्षित गुणों को विकासात्मक क्रियाएं कहते हैं। जैसे शिशु के जन्म से तीन चार माह में भाषा विकास होने लगता है। बाल विकास की अवस्था का ज्ञान प्राप्त करके जो गार्जियन हैं इन विकासात्मक क्रियाओं के बेस पे बालक के विकास का उचित निर्देशन भी दे सकते हैं। बाल पोषण विधियों का ज्ञान। बाल विकास के अध्ययन से माता-पिता अपनी मातृत्व एवं पितृत्व के दायित्व को अच्छे से समझ सकते हैं एवं उनका सफलतापूर्वक निर्वहन कर सकते हैं। बाल विकास के अध्ययन से माता-पिता को बालक के पोषण से संबंधित सहायता प्राप्त होती जाती है। व्यक्तिगत विभिन्न विभिन्नताओं की भी जानकारी प्राप्त होती है बालक को, है ना। इंडिविजुअल डिफरेंसेस को भी बालक समझ समझ पाता है। बाल विकास का अध्ययन करके हम बालकों की व्यक्तिगत विभिन्नताओं का पता लगा सकते हैं और उसी के अनुसार उनकी आगामी शिक्षा की व्यवस्था की जाती है, जिसमें विकास की प्रक्रिया का एक निश्चित स्वरूप होता है। जैसे मंद बुद्धि बालक की अपेक्षा जो कुशाग्र बुद्धि के बालक होते हैं वो जल्दी सीखना शुरू कर देते हैं। आगे बढ़ जाते हैं, बालकों के प्रशिक्षण एवं शिक्षा में उपयोगी। बाल विकास के अध्ययन से ही इस बात का पता चलता है कि किस अवस्था में बालक की मानसिक योग्यता कितनी होती है। बालक की मानसिक योग्यता का पता लगाकर उसके प्रशिक्षण एवं शिक्षा की व्यवस्था की जाती है। बालकों की मानसिक योग्यता को आधार मानकर ही उनके लिए पाठ्यक्रम का निर्धारण किया जाता है। विद्यालयी क्रियाकलापों में भी बालक की मानसिक योग्यता, आयु, शक्ति, इन सब चीजों को ध्यान में रखा जाता है। बालक के संपूर्ण विकास की अवस्थाओं का ज्ञान। बालक गर्भावस्था से लेकर के प्रौढ़ावस्था तक किसी प्रकार की विकसित, किस प्रकार विकसित होता है, इसका ज्ञान माता-पिता बाल विकास के अध्ययन से ही प्राप्त कर सकते हैं एवं अपने शिशु के विकास की विभिन्न अवस्थाओं के विकास में उसका समुचित प्रयोग करके उसके विकास में योगदान दे सकते हैं।
बालक के व्यवहार में, व्यवहार के नियंत्रण करने में भी सहायक होता है। बालक को समाज के अच्छे नागरिक के रूप में डेवलप करना ही बाल विकास का क्या है, प्रमुख उद्देश्य है। समाज बालक को तो बालक को तभी एक्सेप्ट करता है जब बालक का शारीरिक मानसिक व्यवहार सामान्य होता है। अगर बालक कहीं अपराधी हो या समस्यात्मक हो तो समाज उसको क्या करता है, अवॉइड करता है, नकार देता है। बालक विकास का अध्ययन बालकों की बुरी आदतों, व्यवहारों, रुचियों का उचित दिशा प्रदान करके बालकों के व्यवहार में क्या है, उचित परिवर्तन लाया जा सकता है। प्यारे दोस्तों, इसकी जो पीडीएफ है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ठीक है, क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।